हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना दूसरा चैप्टर और वो है Simplification एंड प्रॉब्लम। इसमें मेन रूप से हम लोग BODMAS के बारे में पढ़ते हैं। एक्चुअल में BODMAS नहीं बल्कि भी BODMAS होता है। क्या होता है वो मैं बात करूंगा। सिर्फ एक ही वीडियो ये होगा क्योंकि ये बहुत ही बेसिक बात है, इसीलिए मैं जस्ट रिवाइज करवाऊंगा, कंसेप्ट को थोड़ा अच्छे से आपको इलेबोरेट करके समझा दूंगा, इक्का दुक्का चीज़ें वो समझा दूंगा, दो चार क्वेश्चन करवा दूंगा, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये आप लोग सेवेंथ क्लास में, सिक्स क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके होते हैं। तो जस्ट मेरा यहाँ पे फोकस है एक बार रिवाइज करवा देना, ठीक है ना। तो इस चैप्टर पे बहुत ज़्यादा हम लोग टाइम वेस्ट अभी नहीं करेंगे। वैसे भी इस चैप्टर से जो अच्छे सवाल बनते हैं वो किसी दूसरे कंसेप्ट का यूज करके बनता है, तो BODMAS के कंसेप्ट को रिवाइज कर लेते हैं और फिर उसके बाद आगे चल देंगे। ओके, तो जो हमारा BODMAS होता है, जो आप लोग आज तक जानते हैं कि B O D M A S BODMAS, इसमें एक भी भी होता है, ठीक है ना। वो क्या होता है मैं अभी बता देता हूं। इसका यूज कहाँ करते हैं हम लोग, तो अगर मान के चलिए हमारे पास दो या दो से ज्यादा ऑपरेशन एक साथ हैं, if two और मोर देन टू, थोड़ा सा लिख लेते हैं, if two और more than two operations, operations मतलब मल्टीप्लाई, डिवाइड, Subtraction, Addition, ये सारे ऑपरेशंस हमारे होते हैं। तो if two और more than operations are together, अगर साथ में हो दो या दो से ज्यादा ऑपरेशन, देन वी फॉलो, तो हम लोगों को एक ऑर्डर फॉलो करना होता है। Then we follow a particular order, a particular order to solve them. उसको सॉल्व करने के लिए, टू सॉल्व, उसको सॉल्व करने के लिए हमें एक पार्टिकुलर ऑर्डर को फॉलो करना होता है, उसी को हम लोग कहते हैं भी BODMAS। क्लियर है ना। जहां पर भी का मतलब होता है, देखिए भी का क्या मतलब होता है, भी का मतलब होता है बार। अब आप कहोगे कि बी फॉर बार होना चाहिए, but already B for bracket use होता है, इसीलिए इसको भी से यूज किया जाता है, ठीक है ना, थोड़ा सा डिस्टिंग्विश करने के लिए। वैसे भी इसका एक और नाम होता है बार ब्रैकेट का, जिसको कि हम लोग कहते हैं विनकुलम।
ठीक है ना, इसीलिए इस वी से ही ये वी आया है। जैसे आप देखते हैं ना, जैसे कहीं पे होता है फाइव प्लस सिक्स और इसके ऊपर बार लगा होता है, मतलब कि इस बार का मतलब है कि सबसे पहले यही सॉल्व होगा, सबसे पहले यही सॉल्व होगा, जिस नंबर के ऊपर बार लगा होगा वही सबसे पहले सॉल्व होगा। ये बात मेरे ख्याल से आप लोग पहले से भी जानते ही होंगे, ठीक है। आइए ओके, बाकी चीजों को देख लेते हैं। अब ये जो जैसे हमारा ये BODMAS आ गया, अब BODMAS में अगर मैं एक, ओके, अब भी हो गया। अब मैं बात करूं बी की, ठीक है, अगर मैं बी की बात करूं तो ये ब्रैकेट वाली चीजें आ गई। अब ब्रैकेट भी तीन तरीके की होती है, तो हम लोग सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट का काम करते हैं। अगर कहीं पर भी स्मॉल ब्रैकेट हो तो सबसे पहले हम लोग उसी को सॉल्व करते हैं, small bracket like this type. उसके बाद हम लोग दूसरे नंबर पे कौन सा सॉल्व करते हैं, तो जो कर्ली ब्रैकेट होता है, जिसको मिडिल ब्रैकेट भी कहा जाता है, कर्ली ब्रैकेट, इसको सॉल्व करते हैं दूसरे नंबर पे। ये कुछ इस तरह के शेप का होता है ना, ठीक है। और थर्ड नंबर पे आता है, उसको हम लोग कहते हैं बिग ब्रैकेट। क्या कहते हैं दोस्तों? बिग ब्रैकेट। ये सब कुछ आप लोग पढ़ चुके हैं, जस्ट हम लोग एक बार रिवाइज कर रहे हैं और कुछ नहीं, ताकि आपको क्वेश्चंस प्रॉब्लम में कोई दिक्कत ना हो। ओ का मतलब होता है ऑफ। देखिए ऑफ का वास्तविक मतलब तो मल्टीप्लाई ही है, ऑफ का वास्तविक मतलब तो मल्टीप्लाई ही है, लेकिन अगर कहीं पे ऑफ लिखा हो तो उसको सबसे पहले करेंगे, ठीक है ना। वैसे ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई ही होता है। उसके बाद डी आता है, डी फॉर Division, यानी कि उसके बाद हम लोग Division का काम करते हैं। उसके बाद बी ओ डी, उसके बाद हम लोग एम फॉर Multiplication का काम करते हैं, यानी कि अगर नॉर्मल Multiplication हो और साथ में ऑफ भी हो तो दोनों करना तो मल्टीप्लाई ही है, लेकिन ऑफ वाला काम पहले होगा और मल्टीप्लाई वाला साइन का काम बाद में। उसके बाद ए की बात करें तो ये आपका Addition हो गया, और एस की बात करें तो वो आपका Subtraction। ये बात तो बच्चे बच्चे को पता है, हर एक बच्चे को पता है, नन्हे से नन्हे बच्चे को पता है, ठीक है ना। तो चलिए दो चार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं और इस टॉपिक को खत्म कर देते हैं। आइए, जैसे देखिए मैं एक क्वेश्चन करा देता हूँ, बहुत ही इजी सा, छोटा सा, नन्हा सा, प्यारा सा। Four by five of fifteen by twenty.
और डिवाइड कर रहे हैं three by five plus seven. फटाक से इसका आंसर आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे सबसे पहले ऑफ वाला काम होगा, ऑफ वाला काम होगा यानी कि फोर बाई फाइव, ऑफ का क्या मतलब हो गया मल्टीप्लाई, ये हो गया फिफ्टीन बाई ट्वेंटी। सबसे पहले यही काम होगा। तो ये हमने देखा ये थ्री टाइम्स जा रहा है, ये फाइव टाइम्स जा रहा है और ये ऐसे ही रहेगा अभी तक। उसके बाद अगले स्टेप में three by five divide by three by five plus seven, आपको अच्छे से दिख गया होगा। इस डिवाइड को मल्टीप्लाई में बदल लो, या वैसे भी दिख गया कि थ्री बाई फाइव को थ्री बाई फाइव से करेंगे तो वन आएगा। अदरवाइज हम डिवाइड को हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई में बदल देते हैं और ऊपर को नीचे और नीचे का ऊपर कर देते हैं, यानी फाइव बाई थ्री कर देते हैं, प्लस सेवन तो अभी इधर ही रहेगा। ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे, ये सब कट कुट जाएगा, वन बचेगा और प्लस का सेवन, यानी टोटल आंसर मेरा क्लियर है ना। तो ये हो गया मेरा पहला क्वेश्चन। तो इस तरीके के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस तो वैसे हम लोग कर लेंगे। एक छोटा सा कंसेप्ट और मैं बता देता हूँ। देखिए जैसे मैं क्वेश्चन के माध्यम से ही बता देता हूँ। Find the, find the absolute value, find the absolute value of minus three, minus three का एब्सोल्यूट वैल्यू निकालो। तो सबसे पहले तो एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होता है ये समझ लेते हैं। देखिए ये जो एब्सोल्यूट वैल्यू होता है, एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब होता है Mod, इट मीन्स Mod. अब आप कहोगे Mod क्या होता है, तो आप ऐसे समझ लीजिए कि Mod एक ऐसी चीज है, एक मशीन है। आप ऐसे समझ लीजिए कि Mod एक, एक ऐसा मशीन है जिसके अंदर चाहे तो हम पॉजिटिव नंबर डालें या निगेटिव नंबर डालें, ये हमेशा आउटपुट में पॉजिटिव आंसर ही देता है। ठीक है, Mod का साइन होता है कुछ इस तरीके का और यहाँ पे कोई ना कोई नंबर लिखा है। ओके, देखिए जैसे एग्जाम्पल के द्वारा हम लोग समझ लेते हैं। जैसे ये एक Mod मशीन है और इस Mod मशीन में मैंने माइनस फाइव डाला, तो जब माइनस फाइव इस Mod मशीन में डालेंगे तो वो आंसर प्लस का फाइव ही देगा, और अगर प्लस का फाइव डालेंगे तो भी ये फाइव ही देगा। बात समझ में आई? तो Mod मशीन एक ऐसा मशीन है जो हमेशा पॉजिटिव, बहुत ही बेहतरीन मशीन है ये, इसके अंदर कोई भी निगेटिविटी नहीं रहती, ये सारी निगेटिविटी को खत्म कर देता है और सिर्फ पॉजिटिव इन्वायरमेंट क्रिएट करता है। ऐसे आप समझिए। तो एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब क्या हो गया, Mod. यानी एब्सोल्यूट वैल्यू को अगर और अच्छे से डिटेल में समझना होगा तो मैं आगे की क्लासेस में बात करूंगा, फिलहाल अभी शॉर्टकट में मैंने आपको बता दिया। तो माइनस थ्री एब्सोल्यूट वैल्यू है, माइनस थ्री का एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगा, यानी माइनस थ्री का Mod क्या होगा, तो माइनस थ्री का Mod क्या हो जाएगा, प्लस का थ्री, यानी प्लस का थ्री यानी थ्री।
ठीक है ना। तो एब्सोल्यूट वैल्यू जो होता है वो हमेशा पॉजिटिव देता है। एब्सोल्यूट वैल्यू हमेशा क्या देता है, पॉजिटिव देता है। जैसे कि इसके ऊपर एक दो और क्वेश्चंस कर लेते हैं ताकि आपको कॉन्फिडेंस आएगा, अच्छा लगेगा, ठीक है ना, फीलिंग आपको अच्छी आएगी। देखिए जैसे एक ये क्वेश्चन देखिए, आर आई एम सी में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि एक मॉड मशीन है, ये एक क्या है, ये एक मॉड मशीन है और मॉड मशीन के अंदर है 15 माइनस, फिर अंदर एक मॉड मशीन है माइनस फाइव के साथ, प्लस टेन है, ये भी मॉड मशीन के साथ है। हालांकि टेन पे मॉड मशीन लगाने का कोई मतलब नहीं है, वो प्लस टेन का प्लस ही टेन देगा। और माइनस ट्वेल्व है, इसके ऊपर भी मॉड मशीन है और ओवरऑल तो ये मॉड मशीन के अंदर था ही। इसका आंसर क्या होगा, देखिए आंसर इसका निकालते हैं। तो ये सबसे बाहर वाला मॉड मशीन हम रखते हैं, ये 15 माइनस, ये माइनस फाइव के ऊपर मॉड मशीन है तो ये बाहर जब आएगा तो ये प्लस का फाइव दे देगा, और ये बाहर का माइनस है तो ये माइनस तो रहेगा ही, ये वाला माइनस तो रहेगा ही, बट ये पूरा का पूरा प्लस फाइव देगा, यानी कि फाइव देगा। क्लियर है। और ये प्लस के बाद ये तो टेन ही देगा, प्लस टेन ही देगा, और यहाँ पे फिर ये माइनस साइन, और ये क्या दे देगा फिर से, ये माइनस ट्वेल्व जब मॉड मशीन के बाहर आएगा तो ये प्लस का ट्वेल्व दे देगा, यानी कि फिर से यहाँ पे प्लस का ट्वेल्व लिखेंगे। और ये पूरा मॉड के अंदर है, पूरा मॉड के अंदर है। अब कैलकुलेट कर लो, ऐड प्लस वाले को एक साथ लेके आ जाएंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस, और माइनस वाले को एक साथ लेकर आ जाएंगे तो ये हो जाएगा सेवनटीन। कुल टोटल मॉड के अंदर है, यानी कि मॉड के अंदर अभी भी है मेरा एट, और प्लस का एट है, इसीलिए एट ही आंसर आएगा। अगर यहाँ पे माइनस एट आता तो आंसर तब भी प्लस का एट ही आता, क्योंकि पूरे पे मॉड मशीन तो लगा हुआ ही है, ठीक है ना। वैसा भी एक क्वेश्चन मैं करा देता हूं, देख लीजिए। मॉड मशीन थोड़ा सा ध्यान रखना है, मॉड का सवाल जो है सो कई बार एग्जाम में आते रहे हैं, ठीक है ना। और एक बार एक दो सवाल लॉग के ऊपर भी कई बार आए हैं, लेकिन उसका कोई आ, आपके सिलेबस में नहीं है, मैं एट द लास्ट उसको भी बता दूंगा। Multiply by two minus two into two, ठीक है, ये क्या वैल्यू होगी ये हमें बताना। अब इसमें देखिए पूरे नंबर का मॉड किया गया है, यानी अंदर के सारे नंबर को सिंप्लीफाई कर लो और जो आंसर है उसके ऊपर मॉड लगा लो, यानी कि फोर माइनस इसको मल्टीप्लाई किया तो एट माइनस इसको मल्टीप्लाई किया फोर, ओके, यानी कि ये कितना आ गया, ये आ गया फोर माइनस ट्वेल्व।
और ये कितना आ गया, फोर माइनस ट्वेल्व आ गया माइनस का एट, और पूरे पे मॉड है तो आंसर फाइनली एट आया, क्योंकि मॉड मशीन क्या करता है, निगेटिविटी हटा देता है, ठीक है ना। कितनी बेहतरीन मशीन है ना, ऐसा अगर काश इंसानों में होता तो आज की दुनिया बहुत बेहतरीन होती ना। अगर सभी इंसान निगेटिविटी से दूर होते तो कितना अच्छा रहता ना, है कि नहीं। तो चलिए, ये हम लोग अभी साइकोलॉजिकल बातें नहीं करते हैं, अपनी मैथमेटिकल बातें करते हैं। आइए देखिए, अब मैं BODMAS के ऊपर और ज़्यादा क्वेश्चंस की मैं दो चार प्रैक्टिस करवा दूंगा, लेकिन मैं इसके ऊपर अब बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं जाने वाला, क्योंकि ये चैप्टर आगे हमेशा यूज होता ही रहेगा, ठीक है ना। ये चैप्टर जो है वो आगे के सभी कंसेप्ट में क्वेश्चंस इसके आते रहेंगे, तो वहां यूज करते रहेंगे हम लोग, ठीक है ना। जस्ट प्रैक्टिस के लिए दो चार क्वेश्चंस और कर लेते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर पे हम लोग मूव कर जाएंगे। आइए इस क्वेश्चन को कर लेते हैं, बहुत ही इजी है। आप चाहें तो वीडियो को रोकिए और इस क्वेश्चन को फटाक से निकाल लीजिए। ये हो जाएगा twenty one divided by four plus चौबीस और एक पच्चीस डिवाइडेड बाई एट, और ये हो गया फाइव बाई फोर, और ये भी हो गया five by five by four. अब five by four, five by four plus minus में कैंसिल मत मार देना, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले Division का काम होगा, तो यहाँ पे Division का काम होगा, तो हम क्या करेंगे, डिवाइड करने के लिए मैंने क्या बोला था कि इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए और इसको उल्टा कर लीजिए। तो ये हो गया फाइव, ये हो गया टू, और ये माइनस का फाइव बाई फोर तो रहेगा ही रहेगा। यहाँ पे क्या आ गया, twenty one by four plus इस दोनों का कैलकुलेशन कुल मिला के आ गया फाइव बाई टू और माइनस फाइव बाई फोर। अब चाहे तो इन दोनों को प्लस करके इसमें से माइनस कर लीजिए या एक ही साथ एलसीएम लेके कर लीजिए। ये फोर हो गया, ये ट्वेंटी वन हो गया, ये प्लस, ये टेन, ये माइनस का फाइव, और आप देखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, यहाँ से फाइव वन सिक्स यानी कि ट्वेंटी सिक्स बाई फोर, यानी कि थर्टीन बाई टू, यानी कि six into one by two. Clear है ना ये आंसर। तो ऐसे ही जस्ट एक दो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे और कुछ नहीं। यहाँ पे देखिए ये बार लगा हुआ है, सिक्स माइनस टू के ऊपर बार लगा है, सिक्स माइनस टू के ऊपर बार लगा है, तो सबसे पहले इसको करना है ना, क्योंकि भी BODMAS होता है, ठीक है ना, भी BODMAS, तो सबसे पहले इस ब्रैकेट वाला काम करेंगे। तो ब्रैकेट वाला काम सबसे पहले हम लोग निपटा लेते हैं। ट्वेल्व माइनस नाइन माइनस ये सेवन माइनस और सिक्स माइनस टू करेंगे तो कितना आएगा, फोर आएगा। तो सबसे पहले हमें इस स्टेप को करना होगा, क्लियर है ना? आगे देखिए, फोर्टीन माइनस ट्वेल्व माइनस, अब क्या करेंगे, ये जो स्मॉल ब्रैकेट है इसको सॉल्व करेंगे, यानी कि nine minus seven minus four यानी कि थ्री, ये करली ब्रैकेट और ये बिग ब्रैकेट। उसके बाद फोर्टीन माइनस ट्वेल्व माइनस और ये हो गया सिक्स, यानी कि फोर्टीन माइनस सिक्स और फोर्टीन माइनस सिक्स आप सभी लोग जानते हैं कि ये एट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए एक दो सवाल और होगा उसको भी कर लेते हैं। अच्छा, कई बार रीजनिंग टाइप के सवाल पूछ लिए जाते हैं। देखिए ये रीजनिंग टाइप का सवाल है, ये BODMAS का तो सवाल है ही, बट इसमें रीजनिंग भी यूज कर लिया गया। कैसे? कह रहा है कि अगर माइनस है, इफ माइनस इंडिकेट्स प्लस, यानी कि अगर जैसे ये हमें कुछ दिया गया है और फिर हमसे इसकी वैल्यू पूछा गया है, किसकी वैल्यू पूछा गया है, seven minus ten into five divide by six plus four, इसकी वैल्यू पूछी गई है। और क्वेश्चन में दिया गया है कि माइनस इंडिकेट करता है प्लस को, प्लस इंडिकेट करता है माइनस को, डिवाइड इंडिकेट करता है मल्टीप्लाई को, और मल्टीप्लाई इंडिकेट करता है डिवाइड को। अच्छा, तो हम अगर इसको अपने, ये तो दिया गया है, अब जो कंडीशन दी गई है उसके अनुसार इसको लिखेंगे। क्या लिखेंगे देखिए, अब इसको हम लोग लिख रहे हैं कंडीशन के अनुसार, ये सेवन है, माइनस इंडिकेट प्लस, यानी कि जहां पर भी माइनस है उसको प्लस कर दो, यानी माइनस वाले को प्लस कर दो, ठीक है ना। माइनस वाले को क्या करना है, प्लस करना है। अब आप कहोगे सर एक, एक जरा बात तो बताओ, ये प्लस कर दिया ठीक है, प्लस के बाद आपने टेन लिख दिया ठीक है, अरे प्लस इंडिकेट माइनस, तो इस प्लस को फिर माइनस भी करना होगा क्या? मतलब हम लोग लूप में इसको ऐसे समझिए, क्या हम लोग एक स्टेप करने के बाद फिर उस चीज को अगला भी देखेंगे क्या कि माइनस को प्लस कर दिया, माइनस इंडिकेट प्लस, लेकिन प्लस इंडिकेट माइनस, तो क्या फिर से इसको माइनस करेंगे? तो रीजनिंग के इस टाइप के सवाल में ध्यान रखिएगा कि हमेशा एक स्टेप को ही फॉलो किया जाएगा। अगर इसने लिख दिया कि negative indicate plus, minus indicate plus, तो सिर्फ आपको माइनस को प्लस कर देना है। अब प्लस क्या हुआ होगा उससे हमें मतलब नहीं है, अगर इसमें कहीं प्लस होगा तो उस प्लस को माइनस करेंगे। ऐसा नहीं कि फिर से हम इसी स्टेप को दोहराते जाएंगे तेहराते जाएंगे, ऐसा नहीं करना है। मेरी बात समझ में आ गई? सिर्फ एक स्टेप करना है। <coughs> सॉरी एक मिनट, ठीक है। अब आगे देखिए, मल्टीप्लाई को क्या कह रहा है कि मल्टीप्लाई इंडिकेट Division, यानी कि यहाँ पे डिवाइड फाइव हो जाएगा। डिवाइड इंडिकेट मल्टीप्लाई, यानी कि डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई सिक्स हो जाएगा। और प्लस इंडिकेट माइनस, तो प्लस यानी कि अब माइनस। अब इसमें हमें अपना BODMAS का रूल लगाना है, क्लियर है ना। तो इसमें BODMAS का रूल लगाएंगे, सबसे पहले Division वाला काम करेंगे और इसको डायरेक्ट कर लेते हैं कि टेन को अगर फाइव से डिवाइड करेंगे तो जाहिर सी बात है यहाँ टू आएगा, इंटू सिक्स माइनस फोर, और ये seven plus twelve minus four, और जब इसको ऐड करेंगे तो ये नाइनटीन माइनस फोर यानी कि फिफ्टीन आंसर, ठीक है ना। तो इस टाइप का मैंने एक सवाल रख दिया था ताकि अगर आपने कभी भी नहीं किया है तो अभी अब तो कर लो, ठीक है ना। रीजनिंग में इस तरह के सवाल कई बार पूछ लिए। अब ये लास्ट सवाल है, I hope yes, मैंने बस चार ही सवाल रखे थे। तो अब इसको आप चाहे तो खुद से कर लीजिए और आंसर निकाल लीजिए नाइन बाई टू। बहुत ही बेसिक सा सवाल है, इजी सा सवाल है, आप खुद से इसको कर सकते हैं, अदरवाइज मैं फटाफट इसको सॉल्व करके आपको दिखा देता हूं। देखिए ये हो गया फिफ्टीन बाई टू, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो ये हो गया नाइन बाई फोर डिवाइड, ये चार और एक पाँच, ये वन बाई टू, ये टू और वन थ्री बाई टू, और ये वन बाई थ्री है, ये माइनस वन, माइनस का वन बाई सिक्स। अब ये स्मॉल ब्रैकेट वाला सबसे पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो स्मॉल ब्रैकेट वाले को सबको हम लोग क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं और एलसीएम लेके फटाक से सॉल्व कर लेंगे। कैसे कर लेंगे देखिए जरा, इसको हम लोग पूरे का एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। एलसीएम लेंगे तो नीचे आ जाएगा सिक्स और ये तीन यानी कि ये हो गया नाइन और ये हो गया तीन दो यानी दो और ये वन ही रहेगा, यानी कि ये हो गया fifteen by two minus nine by four मल divide by five by four minus one by two, और ये नाइन माइनस थ्री करेंगे तो सिक्स बाई सिक्स यानी कि वन ही आ जाएगा ना, ये सिक्स बाई सिक्स यानी कि वन आ जाएगा, ठीक है। अभी मैं सिक्स बाई सिक्स ही लिख लेता हूँ। उसके बाद देखिए, उसके बाद इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, fifteen by two minus nine by four divide by, इसको ये six by six one cancel हो गया यानी वन बाई टू ही बचा है, यानी कि अगर इसको हम लोग करना चाहें तो यहाँ पे फोर आ जाएगा और यहाँ पे फाइव आ गया और यहाँ पे टू आ गया, ठीक है ना। तो ये हो गया fifteen by two minus nine by four divide, ये हो गया थ्री बाई फोर, कितना हो गया थ्री बाई फोर, और ये पूरा ओपन ब्रैकेट, पूरा का पूरा बिग ब्रैकेट। अब ये अंदर Division वाला जो है वो आपको पता है कि अंदर का Division, ये Division जो है सो Multiplication में बदल जाता है और हमारा काम हो जाता है। तो ये Multiplication में बदल गया, फोर बाई थ्री हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये थ्री आ गया। अब यहाँ पे हमें fifteen by two minus three by one करना है, ठीक है, अब तो बहुत आसान है, ये टू है, ये फिफ्टीन है और ये सिक्स है, और उसके बाद सिक्स से हटाएंगे तो नाइन बाई टू आ जाएगा। नाइन बाई टू लिख लीजिए तो, या four into one by two लिख लीजिए तो दोनों सेम बात है, दोनों सेम आंसर, ठीक है ना। चलिए, तो बस इतना ही हम लोग करते हैं। इसमें मैं, मैंने जैसे आपको बताया कि इसमें और भी कई टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, बट मैं नहीं करवा रहा, हम लोग क्या करेंगे आगे के चैप्टर्स में सीखेंगे, ओके ना। तो Simplification BODMAS को मैंने सिर्फ इंट्रोड्यूस किया है, ये अगर आपने पहले से पढ़ा है तो आपका एक बार रिवीजन हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर की तरफ मूव ऑन करेंगे और जैसे जैसे चैप्टर सब आगे आते जाएंगे क्वेश्चंस का लेवल अब बढ़ता जाएगा, क्योंकि अब हम पीछे के कंसेप्ट सीखते जा रहे हैं, तो आगे के आने वाले चैप्टर्स में हम पीछे के भी कंसेप्ट का यूज करके क्वेश्चंस फ्रेम करेंगे। क्लियर है ना? ओके, चलिए, थैंक यू सो मच।